हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं sarabjit आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ kacche aam ki launji। ये जो लौंजी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इसे एक महीने तक भी स्टोर करके रख सकते हो और इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। 10 से 15 मिनट में ये बनकर रेडी हो जाती है। आप अगर इसे फ्रिज में रखोगे ये 2 से 3 महीने तक भी ख़राब नहीं होती है। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने 3 कच्चे आम लिए हैं, इन्हें मैंने धो लिया है और अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। अब इसका छिलका हम अच्छी तरह उतार देंगे। इसको हमने पील करना है, छिलका आपने उतार देना है। इसे हम छिलके के साथ बिल्कुल नहीं बनाएंगे। अब इसे हमने पील कर लिया है सभी आम को, तो यहाँ पे हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में इन्हें कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, इसके अंदर 2 चम्मच ऑयल के डाल देते हैं। यहाँ पे मैंने सरसों का ऑयल लिया है, आप यहाँ पे रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। जब सरसों का ऑयल अच्छी तरह गर्म हो जाए तब इसमें 3 से 4 लौंग डाल दीजिए। अब इसके अंदर डालेंगे हम आधा चम्मच मेथी दाना और 1 चम्मच डाल देते हैं इसके अंदर जीरा। और यहाँ पे हम इसके अंदर सौंफ भी डालेंगे। यहाँ पे हमने राई डाल दी है इसके अंदर आधा चम्मच, सरसों के दाने डाले हैं। यहाँ पे हम सौंफ डालेंगे। सौंफ के हमने 2 चम्मच डालने हैं क्योंकि इसका जो टेस्ट होता है सौंफ का वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैंने इसे 2 चम्मच डाला है। यहाँ पे आधा चम्मच हम कलौंजी का भी डाल देते हैं इसके अंदर। अभी सभी मसालों को हमने अच्छी तरह भून लेना है, हल्का सा क्रैकल कर लेना है। और यहाँ पे हम इसके अंदर हींग डाल देते हैं 2 चुटकी भर। अब इसे हम अच्छी तरह क्रैकल करेंगे। ऑयल देखिए मैंने बहुत कम डाला है, आप थोड़ा सा ज़्यादा डालना चाहें तो डाल सकते हैं। अभी हम कटे हुए आम इसके अंदर डाल देते हैं। इन आम को हमने इसके साथ सौटे करना है मसाले के साथ। तो ये 2 से 3 मिनट हम इसे ऐसे ही लो से मीडियम फ्लेम पे सौटे करेंगे। इससे जो इसका टेस्ट है मसालों के साथ मिक्सअप हो जाएगा। अब लीजिए ये सौटे हो चुकी हैं। अब इसके अंदर ड्राई मसाले डालेंगे। यहाँ पे डाल देते हैं 1 चम्मच हल्दी का और इसके अंदर डालेंगे हम आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। ये थोड़ा स्पाइसी है तो मैंने कम डाला है। अब 1 चम्मच यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं, रंग के लिए, कलर के लिए हमने इसको डाला है। अब यहाँ पे हम इसके अंदर नमक डाल देते हैं। नमक इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, मैंने इसके अंदर 1.5 चम्मच नमक का डाला है। अब नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरह भून लेना है, आपने अच्छी तरह सौटे कर लेना है। 3 से 4 मिनट इसे हम सौटे करेंगे अच्छी तरह।
और ये थोड़ी सॉफ्ट भी हो जाएंगी भूनते समय। अब इसके अंदर हम पानी डाल देते हैं। मैंने यहाँ पे ढाई सौ एम एल के करीब पानी डाला है और पानी डालकर इसको हम पकाएंगे। इसको आपने अच्छी तरह पकाना है जब तक ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाती हैं। जब ये पकेंगी तो ये अच्छी तरह ट्रांसपेरेंट हो जाती हैं और बिल्कुल सॉफ्ट भी हो जाती हैं। तो यहाँ पे हमने पहले इसको उबाल आने तक ऐसे खुले में पका लिया है। जब इसमें उबाल आ जाएगा तब इसे ढक्कन लगा देंगे और 10 मिनट तक लो फ्लेम पे इसे पकने देंगे। 10 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। तो लीजिए 10 मिनट इसे पकते हुए हो गए हैं। देखिए आम भी हमारे काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। और इनकी जो ट्रांसपेरेंसी भी इसके अंदर आ गई है। तो इसका मतलब है आम हमारे काफ़ी अच्छे पक चुके हैं। अब इसके अंदर हमने मीठा डालना है। आप यहाँ पे चीनी का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे गुड़ डाल रही हूँ। तो यहाँ पे आधा कप आपने जैगरी का यानी कि गुड़ का डाल देना है। गुड़ से इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा और इसका कलर भी बहुत अच्छा हो जाएगा। तो गुड़ डालने के बाद आपने फिर 5 से 7 मिनट इसे पका लेना है और जो इसकी ग्रेवी है ये बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी गुड़ डालने से और गुड़ से इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। और आप इसे जब बनाते हैं तो आपके घर में ये सबको ज़्यादा पसंद आएगी। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, क्योंकि आजकल कच्चे आम बहुत आ रहे हैं, तो आप एक बार बना कर देखिए। जैसे नॉर्मल हम chutney बनाते हैं आम की तो उसे बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन ये बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लौंजी हमारी ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गई है। इसकी जो ग्रेवी है वो भी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो गई है और इसका कलर देखिए कितना अच्छा आया है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी है आप हमें बताइएगा ज़रूर। अगर आप इसे बनाते हो तो आपका जो तरीका है वो भी आप हमारे साथ शेयर कीजिए। यहाँ पे मैंने इसके अंदर थोड़ा सा गरम मसाला डाला है टेस्ट बढ़ाने के लिए। तो लीजिए ये लौंजी हमारी बनकर तैयार हो गई है। आप इसे रोटी के साथ, परांठे के साथ, नान के साथ कैसे भी इसे सर्व करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा आपको पसंद आएगी। और इस रेसिपी को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलेंगे। अगर आपको कोई और भी रेसिपी चाहिए होती है तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। Thank you for watching.